Hello everyone, good evening, आदाब। जितने लोग भी यहाँ पे ज्वाइन हो चुके हैं आप सभी का बहुत बहुत स्वागत और अभिनंदन है, क्योंकि आप सभी लोग समय की कदर करते हैं, इसलिए काफी लोग यहाँ पर देख पा रहा हूँ मैं ज्वाइन हो चुके हैं। और लोगों की ज्वाइनिंग की वजह से, यहाँ पे लोगों के ज्वाइन होने की वजह से हमें यहाँ पे अब समय के साथ हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। आज का जो सेशन है वो आज आपको सिखाने वाला है कि कैसे आप अपने प्रोडक्ट को यूज करके और अपनी हेल्थ को बेहतर कर सकते हैं। और आज का जो टॉपिक है वो और टॉपिक से आज का टॉपिक अलग है। रीजंस, क्योंकि अगर हम अगर हर घर को देखें तो हर घर में जो हमारे बुजुर्ग माँ बाप जो होते हैं वो कहीं ना कहीं पीड़ित होते हैं जॉइंट का, यानी कि पेन से इतने आ, उनको दिक्कतें होती हैं। अगर वो पेन का रिलीफ उनको मिल जाए, जॉइंट की समस्या का रिलीफ उनको मिल जाए, तो कहते हैं ना सोने पे सुहागा वाली बात हमें हो जाती है। तो my dear friend, जितने लोग भी यहाँ पे ज्वाइन हो चुके हैं बखूबी इस सेशन को ध्यानपूर्वक सुनिएगा, समझिएगा कि आज का जो सेशन है वो अदर सेशन से खास इसलिए होने वाला है क्योंकि ये टॉपिक बहुत लंबे समय बाद आपके सामने ये हाजिर हो रहा है। क्योंकि जॉइंट्स की प्रॉब्लम, जितने भी हमारे जोड़ों की दर्द की जो हमारी समस्या है, हर घर में हमारे माता पिता जो हैं, हर घर में हर किसी को होते हैं, तो वो माता पिताओं को या जो बुजुर्ग लोग होते हैं उनको जो जॉइंट की जो जोड़ों की जो समस्या होती है, वो जोड़ों की समस्या से हम कैसे निजात पा सकते हैं, कैसे अपने आप को बेहतर कर सकते हैं, अपनी हेल्थ को और इन्हांस कर सकते हैं, ताकि हम बुढ़ापे में भी बहुत तेजी से रनिंग कर पाए, अच्छे लेवल पर चल पाए, अपने आप को बिना छड़ी के सहारे के हम खड़े या खड़े या बैठ सकें। तो my dear friend, मैं ये ट्रेनिंग हैंड ओवर करने जा रहा हूँ आप सभी की जोरदार तालियों के बीच। जितने लोग भी यहाँ पे ज्वाइन हो चुके हैं, अपने दिल से अगर आपको यहाँ पे इंफॉर्मेशन अगर बेहतर मिलती है, अगर आपको लगता है कि मैडम जो भी इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पे प्रोवाइड कराते हैं तो वो इन्फॉर्मेशन आपके लिए बहुत लाभदायक और बेहतरीन होती है, तो आप दिल से तालियां बजाना जहां भी आप बैठे हो। जख्मी सूरी मैडम के लिए आप सभी के सामने मैं इनवाइट करने जा रहा हूँ मैडम को। मैडम आपका बहुत बहुत स्वागत है आज के सेशन के अंदर। आप आए और आगे का एक सेशन कंडक्ट करें कि कैसे हम अपनी हेल्थ को और बेहतर कर सकते हैं आज के इस दिन दिन के अवसर में। तो मैम आपका बहुत बहुत स्वागत है आज के सेशन के अंदर। अगर मेरी वॉइस आप तक पहुंच पा रही है तो मैम आपका बहुत बहुत स्वागत है आज के सेशन के अंदर, और हम बिल्कुल उत्सुक हैं आपके आज के सेशन को सुनने के लिए। यस मैम, यस मैम, मेरी वॉइस क्लियर है आपको?
हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल क्लियर आ रही है।
Okay, over to you ma'am.
हाँ जी, गुड इवनिंग एवरीवन। और अ, आज का हमारा एक बहुत ही अच्छा अ, हम प्रोडक्ट लेके आए हैं, नया प्रोडक्ट है और I think बहुत ज़्यादा ऑन डिमांड था और काफ़ी टाइम से जो है वो हमारे पास क्वेरीज आ रही थी रिलेटेड टू के अ, हमें इस पेन के लिए या उस पेन के लिए कुछ आप बेस्ट बताइए। सो, आज का जो हमारा टॉपिक है वो भी पेन रिलेटेड टॉपिक है, तो पहले स्टार्ट करते हैं।
सो दर्द तो हर इंसान को कहीं ना कहीं कभी ना कभी अच्छे से हुआ ही होगा, और विद एडवांसिंग एज जो है वो पेन होना, दर्द आना, ये एक नॉर्मल चीज़ है। और इसी दर्द को ध्यान में रखते हुए हमने कोशिश की है कि आप लोगों को कुछ अच्छा और कुछ बेहतरीन दे सकें। सो नॉर्मली कभी एंकल में दर्द हो गया, कभी मांस फट गया, पैर मुड़ गया, कमर में दर्द है ज़्यादा लंबा बैठने के कारण, या कोई भी ऐसा दर्द कि जिसके कारण हमें प्रॉब्लम्स फेस होती हैं। अब दर्द का कारण क्या-क्या हो सकता है? दर्द का मेन रीजन होता है या तो हमें चोट लगी है और पैर मुड़ गया है और हमें स्प्रेन हो गया, या जिसको हम कहते हैं मांस फट गया है, या हमारा कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत डिसलोकेशन हो गया है, हड्डी वड्डी हिल गई है। सो हड्डी हिल गई है तो उसका तो एक ही सिस्टम बनता है, फ्रैक्चर हो गया है कि हमें प्लास्टर करवाना पड़ता है ताकि हम उसकी हीलिंग कर सकें। बट प्लास्टर के साथ साथ समटाइम हमें डाइटरी सप्लीमेंट्स भी लेने पड़ते हैं ताकि जल्दी से वो हीलिंग प्रोसेस में आए। अब दर्द हो रहा है और दर्द के कारण क्या-क्या हैं जॉइंट्स में, तो सबसे इंपॉर्टेंट रीजन है आर्थराइटिस। आर्थराइटिस मतलब कहीं पे भी हमारे जो जोड़े हैं उनमें सोजिश आ जाने को हम आर्थराइटिस कहते हैं। सोजिश आ गई, सूजन आ गई, उसको हम आर्थराइटिस कहते हैं। सो आर्थराइटिस बहुत डिफरेंट तरीके से हो सकता है, जैसे कि एज के कारण कैल्शियम की कमी होने लग गई, जिसको हम ऑस्टियोपोरोसिस भी कहते हैं। सो, ये जो है इसमें हमारा बॉडी में से बेसिकली कैल्शियम जो है बॉडी में लेवल कम होने लग जाता है और जिसके कारण हमारा बोन में विद टाइम जो है वो कैल्शियम की कमी के कारण हड्डियाँ जो है वो कमज़ोर हो जाती हैं और उसके कारण जो चेंजेस आते हैं उसको हम ऑस्टियोपोरोसिस कहते हैं। और ये नॉर्मली कॉमन है किन में कि जिनका एज ज़्यादा है या फिर कम एज ग्रुप के लोग जिनके खान पान में कहीं ना कहीं पे प्रॉब्लम है और जिसके कारण उनको कैल्शियम पूरा तरीके से शरीर में नहीं मिल पा रहा है। देन आता है हमारा रूमेटॉइड आर्थराइटिस, जिसको हम आर ए फैक्टर भी कहते हैं। अभी आई थिंक, uh, कुछ वीक पहले मेरे पास एक रिपोर्ट भी आई थी जिसमें कि मैंने लिख के स्पेशली मेंशन किया था कि उनका जो जीन टाइप है, क्योंकि, अ, जहां पर भी उन्होंने टेस्ट करवाया <coughs> वहाँ पर डॉक्टर ने उनका जेनेटिक टेस्टिंग भी करवाया हुआ था, जहाँ से क्लैरिटी मिली थी मुझे कि इस पेशेंट को आर ए फैक्टर है और ये जीन टाइप में है, इसीलिए वो जो है उस पेशेंट को लाइफ लॉन्ग के लिए जो है वो क्या करना पड़ेगा कि कैल्शियम सप्लीमेंट लेना ही पड़ेगा और कुछ पेन्स वगैरह के लिए, पेन रिलीफ के लिए भी चीज़ें ऑन एंड ऑफ चलानी ही पड़ेंगी, बिकॉज वो उनके, जैसे हम कहते हैं कि पैदा होने के कारण ही वो मदर फादर से, अपने पेरेंट्स से जो है वो जीन्स उस बच्चे में ट्रांसफ़र हुए, क्योंकि हम सब जो हैं वो अपने माँ बाप के जीन से ही बनते हैं। सो वो जीन में अगर कोई बीमारी है तो वो भी हमारे को ट्रांसफ़र होती है। तो इस तरीके से उनके जीन में जो पॉजिटिविटी थी और जिसको हम कहते हैं कि rheumatoid arthritis, R A factor, और ये एक ऑटो इम्यून कंडीशन भी है जहाँ पर कि अपनी ही बॉडी के सेल जो हैं वो अपने ही हड्डियों को जो हैं वो डैमेज करने लग जाते हैं, हड्डियों को, कार्टिलेज को, जो हड्डियों के आसपास मांसपेशियाँ हैं उनमें जो है वो प्रॉब्लम क्रिएट करने लग जाते हैं, जिसके कारण पेशेंट को माइल्जिया जैसी प्रॉब्लम, मतलब पेन, दर्द रहना, इधर दर्द हो रहा है, इधर दर्द हो रहा है, इन जॉइंट्स में पेन है, तो ये जैसी प्रॉब्लम्स जो हैं ये कॉमन हो जाती हैं। देन आता है गाउट। गाउट का मतलब है कि जब खान पान में यूरिक एसिड बढ़ने लग जाए और उसके कारण जो है यूरिक एसिड के क्रिस्टल्स, मतलब शरीर के अंदर का जो सफाई वाला प्रोसेस है वो ठीक नहीं चल रहा, तो भी हमें गाउट के कारण भी जो है वो जॉइंट पेन्स होती हैं। और रिसर्च बताती है कि आज के टाइम में सबसे ज्यादा जो गाउट या यूरिक एसिड बढ़ रहा है वो है the way we are eating packet food, मतलब जो हम प्रोसेस्ड या पैकेट डब्बा बंद वाली चीज ले रहे हैं ना, अगर उस पे लिखा है शुगर फ्री तो भी आप देखिएगा, मैंने एक बहुत रिनाउंड कंपनी का एक प्रोटीन किसी को एडवाइस किया था और उस पे लिखा था फॉर डायबिटिक, बट जब मैंने इंग्रेडिएंट्स देखे तो उसमें शुगर जो है वो प्रेजेंट थी। तो उस दिन से मैंने ये ध्यान देना शुरू कर दिया फॉर माय पेशेंट कि मैं अगर उस पर लिखा भी है डायबिटिक फ्रेंडली, फिर भी मैं इंग्रेडिएंट जरूर पढ़ती हूँ देखने के लिए कि कहीं उसमें किसी हिडन टाइप की शुगर या फ्रक्टोज, फ्रक्टोज सिरप जो है वो मेन कारण हो जाता है जिसके कारण पेशेंट का यूरिक एसिड बढ़ सकता है। ये बिल्कुल लेटेस्ट रिसर्च है जो इस चीज को बताती है। सो, अगर गाउट या यूरिक एसिड जैसा प्रॉब्लम बढ़ रहा है और आपको लग रहा है कि आप खाने पाने में पूरा ध्यान रख रहे हैं, कई लोग कहते हैं हम वेजिटेरियन हैं, बिल्कुल हमारा तो डाइट में कुछ ऐसा नहीं चल रहा कि प्रोटीन बहुत हाई जा रहा हो, उसके बावजूद हमें जो है वो यूरिक एसिड हो रहा है, तो ऐसे लोगों को अपनी डाइट को बिल्कुल ध्यान देना चाहिए, क्योंकि हो सकता है वो कुछ ऐसे फूड एलिमेंट्स खा रहे हो जिनमें हाई फ्रक्टोज कंटेंट हो। जैसे कि हम क्या करते हैं, बच्चों को पीने वाले छोटे छोटे कोल्ड ड्रिंक्स या फिर जो हम कहते हैं कि शुगरी ड्रिंक्स, मैंगो ड्रिंक्स, कुछ ऐसे ड्रिंक्स ले देते हैं, तो उनमें बहुत हाई अमाउंट में जो है वो फ्रक्टोज प्रेजेंट होता है। और अगर ऐसा खाना पाना बच्चों को हम देंगे तो आने वाले वक्त में हम उनकी बोन्स को कमजोर कर रहे हैं, क्योंकि रिसर्च में ये भी दिखाया है बहुत एक्सेस अगर आप कोल्ड ड्रिंक्स को कंज्यूम करते हैं तो बॉडी से कैल्शियम विड्रॉ होता है। क्यों होता है? रीजन है क्योंकि वो एक एसिडिक ड्रिंक है और उस एसिडिक ड्रिंक का आउटकम जो है वो बॉडी के ऊपर जाएगा तो वो एसिडिक इम्पैक्ट देगा, जिसके कारण बॉडी को अल्कलाइन एटमॉस्फेयर में चेंज करने के लिए हड्डियों से कैल्शियम खींचना पड़ेगा और उसके कारण जो है वो हमारी बोन्स पे इसका नेगेटिव इम्पैक्ट आएगा। सो, इसीलिए जो लोग भी बहुत एक्सेस अमाउंट में डब्बे वाली चीजें परचेज करते हैं, लाते हैं, खाते हैं या बहुत ज्यादा बाहर खाना खा रहे हैं, तो उन लोगों को भी अपना डाइट पे थोड़ा चेक करना चाहिए, क्योंकि उसी से जो है ये पेन वाली प्रॉब्लम जो गाउट के कारण, यूरिक एसिड बढ़ने के कारण हो जाती है, वो चीजें आप क्लीन कर सकते हैं। अब किसी भी टाइप का दर्द इनमें से आपको विद एज कभी ना कभी जरूर हो सकता है, और कुछ नहीं तो विद टाइम कभी पैर मुड़ गया या स्प्रेन आ गया, उसके कारण भी हमें पेन हो जाता है। अब पेन के लिए आपने मार्केट में ये पेन स्प्रे जरूर यूज किए होंगे और कहीं ना कहीं पे आपको लगा कि चलो जी उसके बाद गर्म पट्टी बांध ली आपने और आपको एक आधा दिन के बाद ऐसे लगता है कि yes we are better, but इन सब चीजों में आप जो है वो सिंथेटिक एलिमेंट्स को अपने लोकल एरिया पे स्प्रे कर रहे हैं। और कोई भी मेडिसिन जो आप स्किन पे स्प्रे करते हो या स्किन पे यूज करते हो वो बॉडी में स्किन के थ्रू एब्जॉर्ब हो जाती है, खिंचती है, और वो कहाँ जाती है? लिवर के पास। सो, जब लिवर के पास मेडिसिन पहुंचती है, एंड दिस इज फैक्ट, ये एक साइंटिफिक रीजनिंग आपको बहुत अच्छे से समझा रही हूँ, और जब वो लिवर के पास पहुंचते तो लिवर को उस मेडिसिन को क्लीन करना पड़ता है, मेटाबोलाइज करना पड़ता है, जिसके कारण अगर वो प्रॉपर प्रोसेस नहीं हो पाता है और लिवर को वो मेडिसिन जाके डैमेज करती है तो डेफिनेटली उस केस में लिवर से रिलेटेड प्रॉब्लम भी पेशेंट फेस करता है। तो प्रॉब्लम हमने दर्द के लिए कुछ इस्तेमाल किया था, लेकिन जब तक वो बॉडी के अंदर पहुंचा तो उसने जाके इंटरनल मेजर ऑर्गन लिवर को भी इम्पैक्ट किया। सो, अब आप सोचेंगे मैडम इसका सोल्यूशन क्या है? सो, सोल्यूशन है हमारा नया प्रोडक्ट जिसको हम ऑर्थोफिट कह रहे हैं, और ये प्रोडक्ट जो है ये एक नेचुरल स्प्रे की तरह KRS GROUP की तरफ से आप लोगों के लिए इंट्रोड्यूस किया गया है।
सो, इस ऑर्थोफिट स्प्रे को आप बिना किसी परेशानी के इस्तेमाल कर सकते हैं। जहां पर भी, जैसे अभी कुछ दिन पहले मेरे को हेल्पलाइन में एक इंक्वायरी आई थी कि सो एंड सो एरिया में पेन हो रहा है, सो शाटिका का पेन है, किसी भी टाइप का दर्द जहां पर कि आपको ऐसा लग रहा है कि आपकी हड्डियां या आपकी मांसपेशियों का वहां पर इन्वॉल्वमेंट हो रहा है, तो वहां पर ऑर्थोफिट जो है वो बेस्ट ट्रीटमेंट है। अब आप बोलेंगे मैम अभी भी तो एक स्प्रे के लिए ही आप बता रहे थे, अब आप एक नया स्प्रे बता रहे हैं, बट ऐसा क्यों आप एडवाइस कर रहे हैं? सो, ऐसा इसलिए एडवाइस किया जा रहा है क्योंकि ये जो स्प्रे बना हुआ है इसमें सारे के सारे नेचुरल ऑयल्स का इंग्रेडिएंट मिक्स किया हुआ है और ये जो नेचुरल ऑयल्स का इंग्रेडिएंट इसमें मिक्स्ड किया हुआ है ये डेफिनेटली आप लोगों के लिए फायदा करने वाला है, क्योंकि इसका कोई भी एडवर्स इफेक्ट बॉडी पे नहीं होने वाला है। अगर हम बात करें तो इसमें पांच छह तरीके के हमारे जो हैं वो ऑयल्स प्रेजेंट हैं जिनको आयुर्वेदिक प्रिपरेशन के साथ प्रिपेयर किया गया है और इसकी प्रिपरेशन के साथ जो है इसका आउटपुट या इसका बेनिफिट जो है वो हमें मिल सकता है। सो, इसमें जो है गांधापुरी ऑयल है, इसमें नीलगिरी ऑयल है, इसमें द्योदर ऑयल है, इसमें महानारायण ऑयल है, इसमें पिपरमिंट ऑयल है, इसमें विश्व गर्भा ऑयल है और इसमें तापिन ऑयल है। अब ये सारे के सारे जो चीजें हैं ये ऐसी चीजें हैं जिनको हम नेचुरल तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं और इसका हमारी बॉडी में अगर ये एब्जॉर्ब भी हो जाए तो ये हमारी बॉडी के वाता, पिता और कफा का जो इम्बैलेंस क्रिएट हो रहा है उसको भी बेटर करेगा। उसके साथ के साथ ये आपको पर्टिकुलर एरिया में जहां पर भी दर्द है वहां पर स्प्रे की तरह आप इसको इस्तेमाल कीजिए, गरम पट्टी बांधिए और रेस्ट कीजिए। डेफिनेटली आपको जो है वहां पर कोई भी हॉट एप्लीकेशन नहीं लगाना। हॉट एप्लीकेशन मतलब जैसे हम गरम जो है वो सैंड लेके उससे जो है अपना टकोर कर लें, तो कभी भी जब मसल में दर्द है तो वहां पर आपको सैंड या हम कह सकते हैं कि रेत से सेक करने की जरूरत नहीं होती है, अनटिल अनलेस कि आपकी बोन जो है उसमें कोई फ्रैक्चर हो और वहां पर इन्वॉल्वमेंट हो, तो वहां पर आप जो है वो गरम रेत का सेक बेनिफिट करेगा। बट जहां पर इन्फ्लामेशन, सोजिश है अंदर और आसपास भी आपको ऐसा लग रहा है कि एरिया सूजा हुआ है, तो वहां स्ट्रिक्टली कोई भी गरम चीज का एप्लीकेशन मत दीजिए, स्प्रे लगाइए, गरम पट्टी बांधिए, PROJOINT लीजिए, शलाकी लीजिए, तो डेफिनेटली आपको जो पेन्स हैं उनमें बेटरमेंट आएगा। और इसके साथ जो है वो सप्लीमेंटेशन के लिए कैल्शियम भी कंटिन्यूटी में रखिए। तो आज हम बात कर रहे हैं अपने नए प्रोडक्ट की, जिसको हम ऑर्थोफिट कह रहे हैं, और ये नए प्रोडक्ट की जो बेनिफिट्स हैं, जो खूबियां हैं, उसको हम डिटेल में आज बात करेंगे। तो जो भी लोग अभी अपना प्रमोशन के लिए, बाकी अपनी टीम के लिए, या फिर जो इस ट्रेनिंग में आए हैं कि जानने के लिए कि हम क्या और KRS GROUP के साथ कर सकते हैं, तो ये एक नया प्रोडक्ट है जिसका इस्तेमाल हर घर में, हर घर में कभी ना कभी जरूरत पड़ने पे चाहिए ही होता है। तो इसीलिए इंस्टेड ऑफ कि हम सिंथेटिक प्रिपरेशन वाले प्रोडक्ट बाजार से लेके स्प्रेज में यूज करें, उसकी जगह पे ये नेचुरल प्रोडक्ट को अगर आप रिप्लेस कर लेते हैं, ले आते हैं, तो डेफिनेटली आपके लिए इसका फायदा रहेगा। सो, जो गांधापुरी ऑयल है ये एक्सटर्नल यूज के लिए, मतलब कहीं पे भी बाहर, एक्सटर्नल मतलब शरीर के बाहर स्किन वाले एरिया में कहीं पे भी आप अप्लाई कर सकते हैं, जहां पर आपको रूमेटिक की पेन, मतलब रूमेटॉइड आर्थराइटिस के कारण जो आपको दर्दें हो रही हैं, आरए फैक्टर आ गया, उसके कारण आपको पेन्स, मसल्स में पेन्स, और ऐसे ऐसे शाटिका, बैक में न्यूरल्जिया, न्यूरल्जिया मतलब नर्व की पेन, ऐसे लगता है कि जैसे सनसनाहट हो रही है, बहुत ज्यादा दर्द हो रही है और हल्का सा भी कुछ लगता है तो ऐसे एकदम चीख निकलती है, तो वैसी वाली पेन्स के एरिया के ऊपर बाहर से आप वो स्प्रे करके और गर्म पट्टी बांध के उसको अप्लाई करके रात भर रेस्ट करेंगे। और अगर ज़्यादा स्वेलिंग है तो दिन में दो बार आप इसका मॉर्निंग और इवनिंग जो है स्प्रे करिए और इससे रेस्ट करेंगे तो डेफिनेटली आपको बेनिफिट आएगा। प्लस साथ में कुछ भी कोल्ड एप्लीकेशन, जैसे कि कोई भी आइस पैक हो गया या ठंडे पानी का टकोर जो है उस एरिया में अगर आप करेंगे तो वहां पर जो सोजिश आ रखी है वो धीरे धीरे रिड्यूस होने लग जाएगी, सोजिश कम होने लग जाएगी। और ये ऑयल जो है वो आसपास हो रही सोजिश के लिए, नर्व की पेन के लिए, क्योंकि जब शाटिका हो रहा है तो शाटिका मतलब है हमारी बैक की जो बैकबोन है, जो हमारी स्पाइन, रीढ़ की हड्डी है, तो उसमें बहुत सारी नर्व्स, बहुत सारी जो नर्व्स हैं वो वहां से बॉडी की तरफ जाती हैं और वहां पर अगर कोई भी नस दब जाती है तो उसमें जो है दबाव के कारण पर्टिकुलरली एक लात में जो है वो पेन ऊपर से नीचे या नीचे से ऊपर की तरफ ट्रांसफर करती है। सो इस पेन को हम शाटिका कहते हैं और ये नॉर्मली बैकबोन में आ रही प्रॉब्लम के कारण पेशेंट को ये दिक्कत आती है। तो वहां पर आप जो है ये ऑयल का स्प्रे करके और उसको अच्छे से आप बॉडी को रैप करके लेट सकते हैं, तो डेफिनेटली आपको उसमें बेनिफिट आएगा ही आएगा। प्लस जब भी आपको सोजिश आई है तो कोशिश करें उस वक्त कोई भी आप एक्सरसाइज मत करिए अपने उस लेग के एरिया से, या आप अपने जो जहां पर भी आपको बाजू में दर्द है या कुछ भी है तो उस समय उसको एक्टिविटी या उसमें एक्सरसाइज मत करें। बट जब वहां पर सोजिश कम है या कुछ भी है तो हम जैसे हमेशा कहते हैं कि हमारी जो मांसपेशियां हैं वो एक एक्टिव ऑर्गन है, तो इसलिए उनको अगर हम चलाएंगे नहीं, हिलेंगे नहीं, चलेंगे नहीं तो हमें दिक्कत आएगी, या हम बहुत एक्सेस में उसका इस्तेमाल कर लेंगे उस एरिया में कि जिसके कारण हमें प्रॉब्लम आएगी। तो इसीलिए अगर आप लोकल एरिया में आ रही इन्फेक्शन, इन्फ्लामेशन के लिए, सोजिश के लिए, नर्व कोई दब रही है उसके कारण दर्द आ रहा है तो फिजियोथेरेपी करवा रहे हैं और साथ में स्प्रे यूज करना चाह रहे हैं, तो वहां पर आप ऑर्थोफिट स्प्रे का इस्तेमाल बिल्कुल hundred percent safe and sound तरीके से कर सकते हैं, क्योंकि इसमें सारे के सारे नेचुरल ऑयल्स प्रेजेंट हैं। प्लस जोड़ों में जहां पर स्टिफनेस आ गई है, सुबह उठ रहे हैं तो वहां पर जो है वो हाथ पैर अकड़े हुए हैं और थोड़ा चलाने वलाने में भी दिक्कत आ रही है, तो वहां पर भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। माइल्जिया मतलब मसल में दर्द, हर वक्त ऐसे दर्द हो रही है, दबाना पड़ रहा है, वीकनेस आ रही है मसल्स में, तो वहां पर भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि ये एक ऐसा प्रोडक्ट है जो हर घर में होना चाहिए। रीजन बीइंग क्योंकि बच्चे हैं, खेलते हैं, पैर मुड़ गया तो जरूरत है, बड़े हैं पैर मुड़ गया तो जरूरत है, कहीं गलती से गिर गए, फिसल गए, वहां पर भी आपको जरूरत है। तो इसीलिए ये एक ऐसा प्रोडक्ट है कि जो हर घर में ही होना चाहिए। देन हम बात करते हैं कि ऑर्थोफिट में जो है वो नीलगिरी ऑयल भी है। नीलगिरी ऑयल का मतलब है यूकेलिप्टस। यूकेलिप्टस के पौधे आपने देखे होंगे, बहुत बड़े पेड़ होते हैं और वहां से जो उसकी पत्तियों से खुशबू आती है तो वो उसके एग्जैक्टली उस ऑयल की फ्रेग्रेंस होती है। तो वही ऑयल इसमें डाला गया है, जिसके कारण जॉइंट्स में दर्दें और अगर सोजिश आ गई है इतनी ज्यादा कि फूल गया, जिसको हम एडीमा कहते हैं। एक तो सोजिश है कि थोड़ी लाली आई हुई है, और एक सोजिश है कि जहां पर पूरा फूल गया है और आसपास ऐसे लग रहा है कि जैसे अंदर पानी सा भर रहा है, तो उस जगह पर भी आप इसको अगर स्प्रे को अप्लाई करें तो डेफिनेटली आपके लिए बहुत ही बेनिफिटेड जो है वो इम्पैक्ट देगा, क्योंकि ये क्या करता है, उस लोकल एरिया में कहीं पे भी सोजिश आती है तो वहां क्या होती है, इन्फ्लामेटरी मार्कर्स आ जाते हैं। तो वो जो हैं जहां पर की सोजिश जो चीजें आके बढ़ा देती हैं, उन सब इंग्रेडिएंट को ये कम करने में, वहां से डिस्पर्स करने में, हटाने में जो है ये बहुत ज्यादा बेनिफिट जो है वो प्रोवाइड करता है। Then देवदार जो है विच इज एंटी इन्फ्लामेटरी. देवदार का पेड़ आप सब जानते हैं, अगर पहाड़ी इलाकों में आप कभी गए होंगे तो आपने एक फ्रूट सा देखा होगा, लक्कड़ सा बना होता है और ऐसे ऐसे छोटे छोटे उसमें फूल फूल से ऐसे बने होते हैं और वो बिल्कुल इस शेप में होता है। और बहुत बार जब भी हम आ, किसी भी पहाड़ी इलाके में जाते हैं तो देवदार के पेड़ जो है वो बहुत कॉमन है और स्पेशली आयुर्वेदा में जो है देवदार के पेड़ से बहुत सारा ऑयल जो है वो घर में फ्यूमिगेशन करने के लिए, मतलब अगर घर में इंसेक्ट्स हैं, कीड़े हैं, तो वहां पर भी स्प्रे करने के लिए काम में आता है। इसके अलावा जो है अगर आप उसका जो एक्सट्रैक्ट निकाला गया, उस पेड़ के जो मतलब लीव्स हैं या स्टेम है, जो उसका ऑयल एक्सट्रैक्ट आ रहा है, उस ऑयल एक्सट्रैक्ट से जो है वो इसमें ऑर्थोफिट में डाला गया है, जिसके कारण जॉइंट्स में हो रही सोजिश और जॉइंट्स की दर्द के लिए ये बहुत ही इफेक्टिव है। सो तभी ऑर्थोफिट जो है वो इतना टाइम लेके रिसर्च करके, क्योंकि KRS GROUP की हमेशा कोशिश होती है कि आपको कुछ भी जो चीज़ दी जाए वो सिंथेटिक ना हो, राइट, कि ऐसी चीज़ ना हो जो हमारे शरीर के लिए ऐसी चीज़ हो कि जो शरीर के अंदर जाए और उसको आसानी से शरीर इस्तेमाल कर सके, न्यूट्रलाइज कर सके। सो ऐसे ही प्रोडक्ट में जो है वो देवदार का तेल भी है जो इसमें डाला गया है, जो डेफिनेटली हमारे जॉइंट्स को दर्द से आराम देने में बहुत ही फायदेमंद है। देन आता है तारपिन का तेल। तारपिन के तेल के बारे में आपने काफी सुना होगा। सो बेसिकली तारपिन का तेल को डिस्टिलेशन करने के बाद इसको कई बार खाने में भी इस्तेमाल किया जाता है, खाने की चीजों में भी जो है इस ऑयल का इस्तेमाल किया जाता है। तो आप सोच सकते हैं कि जो चीज खाने के लिए सेफ है तो वो एक्सटर्नली जब हमारी स्किन पे अप्लाई होएगी तो ऑटोमेटिकली जब वो बॉडी में जाएगी और एब्जॉर्ब होगी तो उसका कोई भी साइड इफेक्ट हमारे शरीर पे नहीं आएगा। हम तारपिन के तेल को ऐसे नहीं खा सकते, उसको डिस्टिलेशन मतलब एक पूरा प्रोसेस करना पड़ता है कि जिसके कारण उसको पूरा क्लीन करना पड़ता है और उसकी जो फ्यूम्स बनती हैं, राइट, उस फ्यूम से जो है वो पूरा एक्सट्रैक्ट इकट्ठा किया जाता है और उस एक्सट्रैक्ट को जो है वो इस्तेमाल किया जाता है कि जहां पर कि हम इसको Ortho_Fit_Pain_Relief स्प्रे की फॉर्म में आप लोगों के पास या रोल ऑन स्प्रे के फॉर्म में उसका आप इस्तेमाल जो है वो कर सकते हैं और डेफिनेटली ये आपके लिए बहुत ही फायदेमंद रहेगा। एंड कहीं पे भी जॉइंट पेन है, कहीं पे भी नसों में दर्द है, हम कहते हैं ना नस दुख रही है, हमारे यहाँ पर भी सिर में भी नस दुख रही है, तो इवन आप हेडेक में भी इसका इस्तेमाल जो है वो कर सकते हैं। और इसके अलावा कई बार होता है कि हम सांस ले रहे होते हैं, बहुत ज़्यादा खांसी आ रही होती है, तो उसके कारण हमारी ये सारी पसलियों में दर्द होने लग जाता है, तो वो पसलियों में भी जो दर्द हो रहा है तो वहां पर भी जो है वो आप ऑर्थोफिट को अप्लाई कर सकते हैं। और इसको जो है वो आप कोजी करके अगर रात को सोने से पहले थोड़ा अप्लाई करके सो जाएं तो डेफिनेटली आपको जो है ये बहुत ही रिलीफ देगा, बच्चों को भी जो है वो उसमें बेनिफिट रहेगा। क्योंकि देखिए हम बच्चों को आज की डेट में जितना हो सके उतना ऑर्गेनिक, उतना फ्रेश, उतना ज़्यादा ऐसी चीज़ों का जो है वो इस्तेमाल करें कि जिसके कारण जो है वो बच्चे जब उस चीज़ को अंदर एब्जॉर्ब करें तो उनका इंटरनल डैमेज ना हो। अगर आप देखेंगे तो आजकल के बच्चों का जो खान पान है वो आज से तीस साल पुराने बच्चों में अगर आप कंपेयर करें, मतलब आप अपने आप के बचपन को और आज अपने बच्चों के बचपन को अगर कंपेयर करेंगे तो आपको खुद महसूस होगा कि आपकी जो कैपेसिटी है खाने की या पचाने की वो आजकल के बच्चों की उसकी फिफ्टी परसेंट भी नहीं है। और अगर आप अपने दादा दादा दादी को देखेंगे, उनके खाने की कैपेसिटी को देखेंगे तो कंपैरेटिवली उनका शरीर हमसे भी बेहतरीन है। क्यों? क्योंकि उस टाइम पे इतना पॉल्यूशन, इतना ज़्यादा खानों खाने की चीज़ों में मिलावटें कम थी। बट अब जैसे जैसे नई जनरेशन आ रही है, खाने का सिस्टम भी बदल गया। हम हिंदुस्तानी खान पान को ज़्यादा कम करते हुए और अंग्रेजी खान पान पे बर्गर, नूडल्स, मंचूरियन, इन सब चीज़ों के ऊपर ज़्यादा स्विच कर रहे हैं, जिसके कारण मैदा अंदर ज़्यादा जा रहा है, जिसके कारण हमें दिक्कत और परेशानी आ रही है, जिसके कारण अंदर सोजिश बढ़ रही है, जिसके कारण आजकल के बच्चों की खेलने की क्षमता भी उतनी कम हो रही है। तो अगर बच्चों को आप एक्टिविटी में डालेंगे, फिजिकल एक्टिविटी में डालेंगे, तो वो उनके लिए ही अच्छा है, ताकि उनके जॉइंट्स भी उससे स्ट्रांग बनेंगे, उनकी मांसपेशियां भी अच्छी बनेंगी। और अगर बच्चे खेलते हैं तो कहीं ना कहीं उनका पैर वैर भी मुड़ जाना नेचुरल सी बात है, इतना छोटा मोटा तो बच्चों को लगा ही रहता है। तो ऐसे केस में ऑर्थोफिट अपने आप में एक बहुत ही बेहतरीन प्रोडक्ट है जिसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं। प्लस इसमें जो है वो महानारायण ऑयल डाला गया है। सो महानारायण ऑयल एक तरीके से कॉम्बिनेशन है जिसमें तीन चार चीजों का इकट्ठा मिला के उनसे उनका ऑयल निकाला जाता है जो कि उनके लिए फायदेमंद होता है, जैसे कि अश्वगंधा हो गया, सोन पत्ता हो गया, और नागेसर हो गया, प्लस जटामांसी हो गया। सो इन सब चीज़ों को इकट्ठा लेके और उसका एक तरीके से एक्सट्रैक्ट ऑयल निकाला जाता है, क्योंकि ऑयल निकालना एक प्रोसेस है। क्योंकि अगर बहुत हाई टेम्परेचर पे हमने ऑयल को एक्सट्रैक्ट करने की कोशिश की, आप अक्सर देखते होंगे कि कई बार आप कोल्हू के पास जाते हैं तो वहां कोल्हू पे जाके आप नारियल दे रहे हैं अपना, या फिर आप जो है वो सरसों से अपनी जो है वो सरसों का तेल निकलवाना चाह रहे हैं, तो ये सब चीजें आप बहुत अच्छे से जानते हैं। बट अगर उसका एक राइट टेम्परेचर नहीं होता तो उसकी जो न्यूट्रिशनल वैल्यूज हैं, उसकी जो प्रॉपर्टीज हैं, वो सब प्रॉपर्टीज उस पर्टिकुलर चीज की खत्म हो जाती हैं, स्पॉइल हो जाती हैं। सो, इसीलिए एक्सट्रैक्शन भी अपने आप में एक बहुत बड़ा मतलब प्रोसीजर है। इसको हम एक साइंटिफिक प्रोसीजर को ऐसे नहीं ले सकते कि हम आ, मतलब सिंपल तरीके से कि हाँ ठीक है उसमें क्या फर्क पड़ता है, बट नहीं, इसको एक प्रॉपर तरीके से लिया जाता है। और KRS GROUP की तरफ से हमेशा ये एफर्ट रहते हैं कि आपको जो भी प्रोडक्ट दिया जाए वो बेस्ट सोल्यूशन दिया जाए जिससे कि आपको हेल्थ बेनिफिट ज्यादा अच्छे से आ सकें। तो अगर आपको कोई भी ऑस्टियोआर्थराइटिस, जॉइंट पेन्स है, जॉइंट्स पेन में जो है वो आपकी बोन में स्ट्रेंथनिंग या आपको हड्डियों में स्ट्रेंथनिंग की रिक्वायरमेंट है, तो वहां पर जो है वो इसमें जो एक्सट्रैक्ट ऑफ इतने सारी जो हर्ब्स का या जड़ी बूटियों का डाला गया है, तो डेफिनेटली वो आपको एक सूदिंग इफेक्ट देगा, एक रिलैक्सेशन देगा, जिसके कारण आपको पेन, वीकनेस जो है वो कम महसूस होएगी। प्लस इसमें माँ विश्व गर्भा ऑयल है, सो दैट इज बेसिकली जो सेसमे ऑयल है, तिल का तेल का एक एक्सट्रैक्ट निकाला जाता है, एक बनाया जाता है, और उसके कारण जो है जिन लोगों को भी uh, हल्का फुल्का सिर में जैसे साइड्स में दर्द रहता है, शाटिका की दर्द है, या नर्व की पेन है, या रोमैटिक पेन्स हैं, या इन्फ्लामेटरी कंडीशंस हैं, तो उनको भी इसका बेनिफिट आएगा। प्लस पिपरमिंट, पिपरमिंट तो हम बहुत अच्छे से जानते हैं कि उसका काम क्या है, एनाल्जेसिक इफेक्ट देना, मतलब दर्द वाले एरिया पे थोड़ी देर के लिए एक ठंडक सा एहसास दे देना, जिसके कारण वो नर्व्स जो हैं जो स्टिमुलेट हुई हुई थी, जिस जो कि दर्द उस पर्टिकुलर एरिया में कर रही थी, ये उसको थोड़ी देर के लिए वहां पर कूलिंग इफेक्ट देके उसको रिलैक्सेशन कंडीशन में कर देता है, जिसके कारण जो है वो एक सूदिंग इफेक्ट आता है कहीं पे भी पिपरमिंट का अगर इस्तेमाल होता है। और आप हमेशा आ, मतलब मानते हैं कि ठंडा सा एक एहसास होना, जिसके कारण ऐसा लगता है वो रिलीफ हो गया, बहुत दर्द था और आपको बहुत ज्यादा उसमें आराम मिला, तो डेफिनेटली आप इस प्रोडक्ट का इस्तेमाल उस केस में कर सकते हैं। सो, अगर हम ऑर्थोफिट, जो कि हमारा एक नया अच्छा स्मार्ट रोल ऑन स्प्रे आपके पास आया है जिसको आप यूज कर सकते हैं, इसको अगर हम इन कॉम्बिनेशन PROJOINT के इस्तेमाल करेंगे तो आपको हेल्थ बेनिफिट और जल्दी आ जाएंगे।
और जो दर्दें हैं वो छू मंतर होके गायब भी हो जाएंगी। और जिन लोगों को लॉन्ग टर्म प्रॉब्लम है वो साथ में शलाकी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, और जिनको ऑस्टियोआर्थराइटिस है वो उसमें कैल्शियम का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये कॉम्बिनेशंस हैं, क्योंकि किसी भी चीज के लिए हमें डिफरेंट कॉम्बिनेशंस का इस्तेमाल इकट्ठे करके करना चाहिए, और जब हम कॉम्बिनेशन में कोई चीज का इस्तेमाल करते हैं तो डेफिनेटली वो हमारे लिए ज्यादा फायदेमंद जो है वो प्रूफ होता है। सो PROJOINT, PROJOINT के बारे में हम जानते हैं, इसमें निर्गुंदी का एक्सट्रैक्ट है, इसमें सलाई गुलाल है, इसमें मेथी और हल्दी का एक्सट्रैक्ट है। सो हल्दी का काम क्या है? सोजिश को कम करना। और आयुर्वेदा के अकॉर्डिंग बेसिकली हल्दी में एक कंपोनेंट होता है जिसको हम कर्क्यूमिन कहते हैं। सो हमें एक्चुअल में उस कर्क्यूमिन की जरूरत होती है जिसको हम इस्तेमाल करते हैं, और जब आ, हम PROJOINT को एक टैबलेटेड फॉर्म में इस्तेमाल करते हैं तो डेफिनेटली वो आपको पेन में काफी रिलीफ देता है। प्लस इसमें हरड़, आंवला और बहेड़ा है। अब देखिए, जैसे मैं हमेशा कहती हूँ कि कोई भी आयुर्वेदिक प्रोडक्ट जिसका काम बॉडी को क्लीन आउट करने का है ना, उसमें ये त्रिफला का कॉम्बिनेशन जिसमें हरड़, आंवला और बहेड़ा होना इम्पोर्टेंट है। कारण क्योंकि आंवला में विटामिन सी है जो कि क्या करेगा, कोलाजन प्रोडक्शन करेगा, और जो हरड़ और बहेड़ा है इसका काम क्या है कि बॉडी के टॉक्सिन्स को उठाना और बॉडी से क्लीन आउट करना। इसीलिए जिन लोगों को यूरिक एसिड है, यूरिक एसिड क्या है कि बॉडी में एक एंड प्रोडक्ट बन रहा है और वो सही तरीके से मेटाबोलाइज नहीं हो रहा, प्रोटीन का एक मेटाबॉलिज्म हुआ जो कि कंप्लीट तरीके से नहीं हो पा रहा, और वो जब आ, हम कहते हैं कि जो उसका एंड प्रोडक्ट निकल रहा है वो बॉडी से वॉश आउट होने की जगह पे हड्डियों के आसपास जाके जमा होने लग जाता है, इकट्ठा होने लग जाता है और ब्लड में आने के कारण लेवल ऑफ यूरिक एसिड बढ़ जाता है। अब उस यूरिक एसिड को रिड्यूस करने के लिए हरड़ और आंवला अपने आप में बहुत अच्छा काम करता है। तो इसीलिए आप जो है वो कहीं पे भी आपको पेन होती है मान लीजिए, तो एक पेन किलर खाने के कंपैरेटिवली हम PROJOINT का इस्तेमाल कर सकते हैं जो कि एक नेचुरल भी है, अंदर जाएगा, वात पित्त कफा को नेचुरली क्लीन भी करेगा, बॉडी से टॉक्सिन्स को रिलीज करेगा। हल्दी, दूध में हल्दी हम पीते ही हैं जब चोट लगती है, बट इसमें जो हल्दी है उसका एक्सट्रैक्ट प्रॉपरली उसी एक्सट्रैक्ट को डाला गया है जिसकी ज्यादा जरूरत है। तो अगर हम इसको इस्तेमाल करेंगे तो डेफिनेटली हमें ज्यादा बेनिफिट होएगा। सो बेनिफिट में क्या है? आर्थराइटिस, जोड़ों के दर्द, आर्थराइटिस मतलब जोड़ों का दर्द, चाहे वो घुटनों का दर्द हो, चाहे वो कोनी का दर्द हो या हमारी मसल्स का पेन हो, तो इन सब चीजों की हीलिंग में ये बहुत ही बेनिफिटेड है। आसपास जोड़ों के स्पेशली विंटर्स, ये जो अभी सर्दी का टाइम पीरियड चल रहा था या अभी भी जिन लोगों को जोड़ों से रिलेटेड दिक्कत होती है उनको पता है कि ये फेज जो है ना उनके लिए डिफिकल्ट फेज होता है, क्योंकि सुबह जब उठते हैं तो हाथ पैर अकड़ जाते हैं और रूमेटॉइड आर्थराइटिस में तो कई लोगों के हाथ पैर टेढ़े भी होने लग जाते हैं। आपने देखा होगा फिंगर्स और फीट्स जो हैं, पैर, पैरों की जो हम कह सकते हैं उंगलियां हैं, हाथों की उंगलियां हैं, ये सब टेढ़ी भी हो जाती हैं उन पेशेंट्स में। तो वहां पर भी जो है ये बहुत ही बेनिफिटेड जो है इसका आउटपुट है। और अब बहुत इनिशियल फेज में कर लेंगे तो जो ये डिफॉर्मिटी आती है, मतलब हाथ, हाथों और पैरों की फिंगर्स में जो मुड़ जाती हैं, उसमें भी ये कुछ परसेंट तक जो है वो रिलीफ पेशेंट को देगा। प्लस कोलेजन प्रोडक्शन करेगा, ये मैंने बता ही दिया। और विटामिन सी जो है वो कोलेजन बनाने में बहुत ही फायदेमंद है, इसीलिए इसलिए आंवला का इस्तेमाल PROJOINT में किया गया है ताकि आपको फायदा मिल सके। और साथ में ऑस्टियोआर्थराइटिस, जिन लोगों को भी कैल्शियम की कमी है तो मेथी दाना इसमें डला हुआ है, प्लस इसका जो बेनिफिट आपको दिया जा रहा है उसके कारण आपको हंड्रेड परसेंट इसमें रिलीफ आएगा। प्लस इसमें जिंजर, अदरक का भी एक्सट्रैक्ट जो है वो इसमें प्रेजेंट है हल्दी के साथ। और ये आपके वात पित्त कफ को सेट करने में, क्योंकि जब भी वात पित्त स्पेशली वाता प्रवृत्ति अगर आपकी बिगड़ेगी तो आपको जॉइंट से रिलेटेड, जोड़ों से रिलेटेड दर्दें होनी स्वाभाविक है, बहुत नेचुरल है, राइट। और जॉइंट में फ्रिक्शन, मतलब आपस में जॉइंट रगड़ना शुरू हो जाते हैं, क्योंकि क्या हुआ, स्पेस कम हो गया। अब इस स्पेस को बेटर करने के लिए, जैसे मैंने बताया था कि हम कलौंजी या फ्लेक्स सीड्स का इस्तेमाल कर सकते हैं, तो वैसे ही ये फ्रिक्शन वाली कंडीशन को रिड्यूस करने के लिए PROJOINT भी एक बहुत अच्छा प्रोडक्ट है। और लाइक uh, जैसे कई पेशेंट्स के ऊपर ट्रायल्स होते हैं, कोई भी प्रोडक्ट जो बनता है उससे पहले कुछ ट्रायल्स किए जाते हैं और उन ट्रायल्स को जो है वो चेक किया जाता है कि उसका क्या आउटकम आ रहा है, उसका क्या बेनिफिट आपको आ रहा है। सो, उस कंडीशन में जो है वो बॉडी कई लोगों को चला के, उनको सीढ़ियों में चढ़ा के भी चेकआउट किया जाता है कि हाँ उनका क्या मूवेबिलिटी है। तो मूवेबिलिटी मतलब यहाँ से उठ के दूसरी जगह तक पहुंचने में कितना वक्त लगा और उठने में भी पेशेंट को कितना वक्त लगा। और जिन लोगों को जोड़ों से रिलेटेड दर्द है वो इस बात को बहुत अच्छे से समझ पा रहे होंगे कि दो मिनट में उठना भी एक दिक्कत है। और जिनके घर में कोई बड़ा पर्सन है और जिसको ऐसी प्रॉब्लम है तो आपको रिलेट कर सकते हैं कि हाँ जॉइंट पेन वाले लोगों को इस तरीके का दिक्कत आना बहुत नेचुरल है, बहुत कॉमन है उनके लिए। और इसी चीज को बैलेंस करने के लिए जो है वो PROJOINT अपने आप में कंप्लीट प्रोडक्ट है जिसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए, शलाकी दर्द के लिए है इंटरनली, ताकि दर्द पेन किलर आपको ना खाना पड़े, उसकी जगह पे आप शलाकी ले सकते हैं। अब लोकल एरिया में सोजिश आ गई तो वहां पर आप ऑर्थोफिट रोल ऑन स्प्रे का इस्तेमाल करेंगे तो वो आपको बेनिफिट करेगा। प्लस इंटरनली हमें उस फ्रिक्शन को, अपनी वात पित्त प्रवृत्ति को सेट करना है, ठीक करना है, तो वहां पर आप PROJOINT का इस्तेमाल करेंगे। तो I think आपको बहुत क्लैरिटी मिल गई होगी आज के सेशन से कि किस पर्टिकुलर प्रॉब्लम के लिए हमें क्या चीज का इस्तेमाल करना है और क्या हमें एडवाइस करना है। और कैल्शियम क्यों खाना है? कैल्शियम इसलिए खाना है ताकि हड्डियां मजबूत रहें। तो कैल्शियम एक सप्लीमेंट है जिसको तीस पैंतीस उम्र के बाद हर इंसान को लेना चाहिए। डेफिनेटली उसको बिल्कुल भी आपको छोड़ना नहीं चाहिए, निग्लेक्ट नहीं करना चाहिए। प्लस जिन लोगों को सीढ़ियां चढ़ने में दिक्कत है, जिनको चलने फिरने में ज़्यादा दिक्कत है, तो वहां पर भी आप PROJOINT का अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो ये आपके लिए एक बहुत ही बेहतरीन और बहुत ही बेनिफिटेड प्रोडक्ट जो है वो माना जाता है। So thank you for the session. Helpline number है nine two eight nine seven double six three nine eight. ये नंबर को आप नोट कीजिए। नोट करने के बाद अगर आपकी कोई भी क्वेरीज है, आपकी कोई भी रिपोर्ट्स हैं, उसके साथ आप मुझे शेयर कीजिए। एंड मैं फिर वही बोलूंगी, अभी रिसेंटली भी मेरे पास एक पाइल के केस के लिए फोटोग्राफ आया था, इतना वर्स कंडीशन था उस पेशेंट का। मैं फिर वही बोलूंगी, बीमारी को इतना मत बढ़ा लो कि उसको ठीक करना भी एक दिक्कत हो जाए, तो फिर उसके बाद तो ऑप्शन क्या रह जाती है कि भाई सर्जरी ही करा लो। तो वहां तक मत खराब कीजिए, थोड़ी सी दिक्कत है, सतर्क होइए। इतने एफर्ट्स लेके KRS GROUP की तरफ से आपको हेल्थ एजुकेशन दिया जा रहा है, पर्सनल केयर एजुकेशन दिया जा रहा है, तो आप इसका भरपूर फायदा उठाइए। आपसे इसके कोई चार्जेस नहीं लिए जा रहे। अपने लिए, अपनी फैमिली के लिए, अपनी सोसाइटी के लिए आप जिम्मेवार हैं, उनकी अच्छी हेल्थ के लिए आप जिम्मेवार हैं। इसलिए पहले आप अपना पहला स्टेप उठाइए अपनी हेल्थ के लिए। डिजीज कंडीशन को इतना वर्स कंडीशन पे मत लेके जाओ कि जहां पर रिवर्स करना भी एक दिक्कत हो जाए। So thank you for the session. Helpline number पे आप कॉल करके क्वेरीज बता सकते हैं, और अगर आज आपकी कोई भी क्वेरीज हैं, क्वेश्चंस हैं, तो डेफिनेटली हम उसको लेना चाहेंगे। और अगर क्वेरीज नहीं है तो डेफिनेटली आप समझ चुके होंगे कि आज के जो हमने दोनों प्रोडक्ट के बारे में डिस्कस किया है, जिसमें ऑर्थोफिट एक नया प्रोडक्ट है जिसकी हम इंट्रोडक्शन कर रहे हैं और आप सबके लिए KRS GROUP की तरफ से हम लेके आए हैं, जिसको आप खुद भी इस्तेमाल कर सकते हैं और हर घर तक पहुंचा सकते हैं, क्योंकि ये एक ऐसा प्रोडक्ट है जो हर घर में इस्तेमाल होना ही होना है।
सिर दर्द, पैर में दर्द, पैर मुड़ गया, ये छोटी मोटी चीजें तो घरों में चलती रहती हैं, तो डेफिनेटली वहां पर आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। So thank you for the session. मैं देख रही हूँ कुछ लोगों ने हाथ रेज किए हैं, तो आप दो मिनट के लिए अपना टाइम लीजिए। अगर आपके कोई भी क्वेरीज हैं तो डेफिनेटली हम उसको ले लेंगे और वन बाय वन। और मैं बोलूँगी कि जिसके भी क्वेश्चंस होते हैं प्लीज़ जब नाम लिया जाए तो उसी वक्त आप जो है उसको रिस्पॉन्ड करिए, पहली चीज। दूसरी चीज, प्लीज अपना नाम मेंशन कीजिए। ये एंड्रॉयड फोन के नाम से अगर आप सेव करेंगे नंबर तो मुश्किल वाली बात है। Right, so without wasting time हम क्वेश्चंस ले लेते हैं। ओके, मिस्टर विक्रम जी, मिस्टर विक्रम जी, आपका कोई भी क्वेरी है, आपका कोई भी क्वेश्चन है, सवाल है तो प्लीज आप पूछ सकते हैं। आपको अनम्यूट है। जी जी प्लीज।
Good evening ma'am.
हाँ जी, गुड इवनिंग जी।
जी मैम अ, जब हम टॉयलेट जाते हैं तो बार बार क्यों होता है मैम ये चीज? मैंने बार बार टॉयलेट लगती है।
ओके, तो मतलब आपका कहीं ना कहीं पे पाचन शक्ति में दिक्कत है, राइट? तो विक्रम जी, सबसे पहले एक तो ये ध्यान दीजिए कि कहीं पे आपको वीट से एलर्जी तो नहीं आ रही, राइट? गेहूं से कई लोगों को एलर्जी हो जाती है जिसके कारण भी उनके पेट में गड़बड़ होती है। तो थोड़े दिन के लिए गेहूं का आटा ना लीजिए, चावल लीजिए दोनों तीनों टाइम, राइट? गेहूं से बनी चीजें मत लीजिए। और उसके बाद चेक कीजिए कि अगर आपको ये प्रॉब्लम रहती है डेफिनेटली तो फिर आप वेदरस प्रोडक्ट जो है उसका इस्तेमाल कर सकते हैं, लिवर टॉनिक जो आता है उसका इस्तेमाल करेंगे, राइट? तो उससे आपको जो है वो रिलीफ आएगा।
जी।
और एक इम्यूनो पावर जिसको हम कोलेस्ट्रम कहते हैं तो उसका इस्तेमाल करेंगे। बट प्लीज पहले तीन से चार दिन में जो है वो वीट छोड़िए, मतलब कि गेहूं से बनी कोई भी चीज, रस, बिस्किट, उन चीजों को थोड़ा बंद कीजिए और फिर देखिए कि अगर दिक्कत फिर भी रहती है तो आप हेल्पलाइन नंबर में जो है वो मुझे अपनी क्वेरी डाल दीजिएगा। बट वैसे मैंने आपको प्रोडक्ट बता भी दिए हैं कि ये प्रोडक्ट का आप इस्तेमाल साथ में करेंगे। तीन प्रोडक्ट बताए हैं, नोट कर लीजिए अपने पास, राइट?
जी मैम और एक क्वेश्चन था अम, कि अ, जो खुजली के आप दवाई बताए थे वो खुजली का दवाई लेने के बाद एक ठीक हो जाता है फिर से वो वो ऐसे ही हो जा रहा है।
जी जी पूछिए। हाँ, तो देखिए इसका मतलब है कि प्रॉब्लम लंबी चलेगी अभी, तो लंबी दिक्कत है, उसको बॉडी से क्लीन करने के लिए लंबे अरसे तक वो आपको लेना पड़ेगा प्रोडक्ट, तभी फायदा होएगा। कौन सा प्रोडक्ट ले रहे हैं आप अभी?
वैसे तो केआरएस का ही ले रहे हैं मैम।
हाँ जी, हाँ जी, कौन सा ले रहे हैं वही तो पूछना चाह रही।
हाँ। नाम याद नहीं आ रहा है मैम।
पहले आप एक बार याद कर लीजिए KRS GROUP की तरफ से आप कौन सा प्रोडक्ट ले रहे हैं, तभी आपको पता चलेगा कि आप कौन सा प्रोडक्ट ले रहे हैं और आपको क्या रिलीफ नहीं आ रहा है। अगर कुछ उसमें चेंजेस करने हैं तभी आपको गाइड कर पाएंगे, राइट?
जी मैम।
ठीक है।
Thank you.
Okay, सो, uh, नेक्स्ट है एनी, एनी कंदुलना। ओके एनी जी, प्लीज आप अपने आप को अनम्यूट कीजिए और आप अपना क्वेरी जो है उसको पूछ सकते हैं। जी एनी जी, एनी जी आपको मेरी वॉइस आ रही है? ओके राइट। uh, उसके बाद है अंतर्जामी, अंतर्जामी जी। Okay I think any जी, हाँ जी आपको वॉइस आ रही है?
Yes ma'am.
जी जी पूछिए, क्या पूछना चाह रहे हैं आप?
Good evening ma'am.
हाँ जी, गुड इवनिंग जी।
एक्चुअली ना अ, जो नाखून है ना उसमें पेन होता है।
हम्म हम्म। नाखून में पेन हो रहा है? कौन से नाखून में पेन हो रहा है?
अ, अ, हाथ पैर दोनों का।
हाथ और पैर के नाखूनों में दर्द हो रहा है। तो आप ऐसा कीजिए, एक बारी प्लीज मुझे एक फोटो क्लिक करके भेज दीजिए। समटाइम क्या होता है वहाँ पे माइनर सी फंगल इन्फेक्शन होती है, तो वो चेकआउट कर लेंगे कि क्या दिक्कत आ रही है। नेल्स की आप एक फोटो भेज दीजिए हाथों और पैरों की, तो थोड़ा आइडिया लग जाएगा। उसके अलावा कोई और भी दिक्कत है?
अ, और बॉडी पेन करता है मैम।
बॉडी पेन भी कर रहा है, तो आप ऐसा कीजिए, आप कैल्शियम स्टार्ट कीजिए, क्योंकि कहीं ना कहीं हो सकता है कैल्शियम की कमी हो रही हो शरीर के अंदर। ठीक है, और बाकी एक बार आप नेल्स वगैरह का फोटो भी मुझे भेज दीजिए कि कहीं पे वहां पर कोई छोटी मोटी इन्फेक्शन इंटरनल बेड एंड पे तो नहीं आ रही है, तो वो मैं देख के एनालाइज कर लूंगी। और उसके अलावा कुछ और प्रोडक्ट करना होएगा एड ऑन तो वो मैं बता दूंगी, लेकिन मीनवाइल आप प्लीज कैल्शियम स्टार्ट करिए।
यस
ठीक है,
यस मैम, कौन कौन सा प्रोडक्ट यूज करना होगा मैम?
अभी आपको कैल्शियम का इस्तेमाल करना है सबसे पहले, और हेल्पलाइन नंबर जो अभी हमने बताया था उस पे अपने नाखूनों की एक फोटो खींच के मुझे भेज दीजिए। कुछ और प्रोडक्ट अगर मुझे बताना होगा तो वो मैं उसके हिसाब से आपको बता दूंगी। ठीक है,
Okay ma'am, thank you ma'am.
Welcome ji. Right, so next है, अ, उत्तम यादव। उत्तम यादव जी, आप अपने आप को प्लीज अनम्यूट कीजिए। देखिए क्वेश्चंस बहुत ज्यादा हैं तो प्लीज टाइम मत खराब कीजिए।
नमस्ते नमस्ते मैम।
जैसे ही जी जी गुड गुड, हाँ जी नमस्ते जी उत्तम जी।
हाँ मैं हाँ हाँ, बिहार से बोल रहा हूँ, उत्तम कुमार यादव मैम।
जी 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 जी, बोलिए बोलिए उत्तम जी।
अ, हाँ जी मैम, एक पेशेंट को मैं प्रोडक्ट दिया था जॉइंट पेन के लिए, और लगभग पचपन साल उनका एज है।
हाँ जी।
वो चलने फिरने में बहुत उसको परेशानी होती थी, अ, दोनों घुटना में बहुत दर्द होता है।
राइट।
तो मैं उसको पहले हाँ, कैल्शियम और PROJOINT चलाया था मैम।
राइट।
तो उसमें उसको हाँ, गैस बहुत बन जाता है, बहुत गैस, ओवर एसिडिटी बन जाता है।
हम्म। राइट।
तो मैं फिर मैं फिर मैम उसको बेद रस दिया कि गैस में फायदा करेगा, तो बोला नहीं ये बेद रस से भी काम नहीं हो रहा है।
ठीक है, तो उसके लिए हम्म। हम्म।
फिर सलाकी भी, भी दिया सर मैम, लेकिन अभी कोई रिलीफ नहीं हो रहा है उसको, दो तीन महीना यूज कर चुका है।
राइट। देखिए, दिक्कत जो है वो पेशेंट को है कि उसको गैस्ट्रिक कंडीशन ज़्यादा बन रही है, ठीक है। सो जिसके कारण उस पेशेंट को ज़्यादा प्रॉब्लम आ रहा है।
जी जी।
तो उस केस में सबसे इम्पॉर्टेंट है कि जो आप कैल्शियम की टैबलेट दे रहे हैं वो या तो सुबह बिल्कुल खाली पेट उस वक्त आप एडवाइस कीजिए, तो उससे उनको गैस्ट्रिक कंडीशन कम होगा, पहला चीज़।
हम्म। जी।
दूसरा चीज़, एलो आंवला का जूस एड ऑन कीजिए, राइट, जिसके कारण जो एलो आंवला का जो जूस है वो सुबह के टाइम, जैसे खाना खाने से दस पंद्रह मिनट पहले उनका स्टार्ट कराइए, ठीक है, जिसके कारण उनकी जो ये एसिडिक कंडीशन जो बन रहा है वो कम होगा।
ठीक। ठीक ठीक मैम। जी। जी।
खाने में उनको थोड़ा सा मिर्ची विर्ची का इंटेक थोड़ा कम करा दीजिए, दूध बंद कराइए, दही ले सकेंगे बेहतर है, लेकिन दूध बंद करा दीजिए और थोड़े दिन के लिए नारियल पानी या खीरे का पानी ऐसी चीज आप उनको दीजिए, तो डेफिनेटली जो ये प्रोडक्ट हैं वो काम भी अच्छे से करेंगे और रिजल्ट भी अच्छे से आ जाएगा पेशेंट में, राइट।
अच्छा हाँ जी मैम, और 174 जो जूस दिए है मैम, उससे भी गैस बन सकता है क्या?
174 तो बनता ही नहीं देना आपको उनका, हर पेशेंट के लिए नहीं।
नहीं वो बोल रहे नहीं।
देखिए, कुछ भी हम रैंडम चीज नहीं दे सकते ना।
हम्म,
अभी बॉडी में एसिडिक कंडीशन ज्यादा है तो एसिड को न्यूट्रलाइज करने के लिए एलो आंवला का जूस देना पड़ेगा।
जी
थोड़ा सा पानी लीजिए, उसमें डाइल्यूट कीजिए। अगर कोकोनट वाटर आप ले रहे हैं, नारियल पानी दे रहे हैं, तो कोशिश करिए कि नारियल पानी के अंदर एलो आंवला का जूस डाल के उनको दीजिए, वो ज्यादा अच्छा काम करेगा।
जी। ठीक। ठीक।
एंटीऑक्सीडेंट की अभी जरूरत नहीं है पेशेंट को, उसका गैस्ट्रिक बॉडी का जो है उसको वात ज्यादा डिस्टर्ब है, तो वात को सेटल करना है ना हमको, तो उसके हिसाब से चलाना पड़ेगा।
ठीक।
और बेटर यही है कि जब आप उनकी वात की प्रवृत्ति सेटल डाउन होने लग जाएगी तो ऑटोमेटिकली जो उनको पेन्स आ रही हैं वो भी जो है वो कम हो जाएँगी पेशेंट को।
जी।
कैल्शियम जो देना है सुबह देना है, बिल्कुल सुबह। और अगर लगता है कि कैल्शियम सुबह लेने के बावजूद भी उनको एसिडिक हो रहा है तो सुबह एलो आंवला का जूस कर दीजिए और खाने के साथ कैल्शियम कर दीजिए, तो डेफिनेटली पेशेंट को बेनिफिट आएगा। बट रात को और शाम को कैल्शियम नहीं देना है, ठीक है।
ठीक। एक आम आदमी को भी मैम जो पैंतीस से ज्यादा एज है, क्या कैल्शियम सुबह ही लेना चाहिए?
बिल्कुल बिल्कुल जी, कैल्शियम का बेस्ट टाइम मॉर्निंग होता है, सुबह का टाइम लेना चाहिए ताकि एब्जॉर्प्शन अच्छा हो। और पूरे दिन में आप चाय कॉफी पीते रहते हैं तो उससे भी कैल्शियम की एब्जॉर्प्शन में कहीं ना कहीं पे प्रॉब्लम आती है। तो इसलिए बेटर है कि एक नॉर्मल अगर हम सप्लीमेंट कैल्शियम एडवाइस करते हैं तो बेस्ट टाइम है सुबह का टाइम।
जी मैम। जी। आज मैम यूरिक एसिड में मैम कौन प्रोडक्ट चलाएं यूरिक एसिड के लिए?
देखिए यूरिक एसिड के लिए भी अभी हमने जैसे डिस्कस किया कि जो हमारा PROJOINT है इसको हम यूरिक एसिड में भी यूज कर सकते हैं, हम शलाकी को भी जो है वो यूरिक एसिड में इस्तेमाल कर सकते हैं, राइट। सो ये दोनों ही प्रोडक्ट इस्तेमाल किए जा सकते हैं।
जी जी ma'am, thank you ma'am.
Welcome. Next है, क्वेश्चंस काफी हैं। जीएम केतिर, जीएम केतिर जी आप प्लीज अपने आप को अनम्यूट कीजिए। ओके, ओके राम जी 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 नमस्कार जी।
जी नमस्कार। जी मैम मतलब एक बच्चा का भा, भागीनाथ है।
आपकी वॉइस बहुत फट रही है, आप या तो प्लीज सही उसमें आइए ताकि आपका वॉइस प्रॉपर आ सके।
जी मैम। जी मैम एक मतलब भागीनाथ है जी, उसका लगभग एज आठ साल है तो उसका मतलब से बोल नहीं पाता है और कभी कभार जो है पागलपन टाइप का आ जाता है जो उसका दिमाग ठीक से काम नहीं करता है तो उसके लिए कुछ।
हम्म। ओके।
जी मैम।
देखिए अ, हमने मैम्प्रो केयर के बारे में बताया था कि मैम्प्रो केयर हो गया, ब्रह्मी हो गया, तो ये दो चीज़ें हैं जो माइंड टॉनिक की तरह काम करती हैं, तो आप वो बच्चे को दे सकते हैं। एज कितना है उसका?
लगभग आठ साल।
आठ साल है। तो कुछ अ, सिर में चोट वोट लगा था कि कोई दिक्कत आया था कि नहीं?
जी मैम। नो मैम ऐसा कुछ नहीं है।
ऐसा कुछ नहीं है। किसी पे घर पे जैसे स्कूल में या घर में किसी ने कुछ बोलबाल तो नहीं दिया था जिसके बाद ज्यादा दिक्कत आ रही है?
नहीं मैम वैसा भी नहीं है।
तो बस फिर ठीक है, मैम्प्रो और अ, जो है वो अ, ब्रह्मी, ये दो प्रोडक्ट आप उसको बच्चे को दीजिए, थोड़ा टाइम लगेगा और माइंड उसका शांत होगा। बाकी कोशिश कीजिए बात करने की बच्चे के साथ, उसको बिठा के पूछिए प्यार से कि दिक्कत कहाँ पर आ रही है, उसको क्या चीज़ है जिससे उसको मतलब परेशानी हो रही है। समटाइम बच्चे जो होते हैं छोटी छोटी बात को मन पे भी लगा लेते हैं, तो उसके कारण भी बच्चे थोड़े से ऐसा बिहेव करते हैं। तो एक बारी बात कीजिए, नहीं कुछ लगता है तो आप एक बारी हेल्पलाइन में जो है वो डायरेक्ट फोन पे बात भी कर सकते हैं, राइट।
जी मैम।
राइट। राम बाबू कश्यप जी, राम बाबू जी आपका कोई क्वेरी है तो प्लीज फटाफट आ जाइए, बिकॉज समय कहीं ना कहीं खत्म भी हो रहा है। मेरी कोशिश रहेगी कि मैं मैक्सिमम क्वेश्चंस ले सकूं। जी, अगर वो नहीं आ रहे हैं तो डॉक्टर ममता पाल, हाँ जी हाँ जी, राम बाबू जी आपको वॉइस आ रहा है? नहीं है। हाँ जी बोलिए।
हाँ मैम। हाँ मैम।
जी जी,
मैम ना मेरे को, मैं शुगर पेशेंट हूँ।
आप आपका आवाज, आपका आवाज नहीं आ रहा, आपका आवाज नहीं आ रहा।
आवाज नहीं आ रहा है, दोबारा से वो करना पड़ेगा। अब आ रहा है मैम?
हाँ जी हाँ जी हाँ जी, अभी आ रहा है, बोलिए।
मैम ऐसा है ना, हम ना शुगर पेशेंट हैं, तो हमारा ना पेट बहुत टाइट रहता है मैम,
हाँ जी। हम्म।
तो उसके लिए क्या करना?
अभी आप डायबोफिट वगैरह का रेंज ले रहे हैं, डायबोफिट ले रहे हैं?
हाँ मेट्रोमिन ले रहे हैं मैम, हजार एम जी,
हम्म।
और सुबह वो टू एम जी।
अ, देखिए, उस अगर आपको पेट में दिक्कत आ रही है तो वेदरस अच्छा प्रोडक्ट है जिसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और अगर आपको लगता है आपको कब्जी भी रहती है तो साथ में आप त्रिफला का इस्तेमाल करेंगे। सो वेदरस और त्रिफला का इस्तेमाल कीजिए, आपको फायदा होएगा डेफिनेटली।
हाँ,
और अ, बाकी आप अपनी एक बारी रिपोर्ट्स जो हैं वो एक बारी हेल्पलाइन में डाल दीजिए। आपका लिवर लिवर का साइज में कहीं फैटी लिवर तो नहीं आता है लिखा हुआ?
ठीक ठीक।
ठीक है
ठीक।
जी। नेक्स्ट है डॉक्टर ममता पाल जी। डॉक्टर ममता पाल, आप अपना क्वेश्चन पूछ सकते हैं। ओके। लूसिया, लूसिया प्लीज आप अपना क्वेश्चन ले सकते हैं। डॉक्टर ममता पाल लगता है कि उनको मेरा वॉइस नहीं जा रहा। अ, अगर फिर भी दो चार मिनट बाद वो अपना क्वेश्चन पूछना चाहते हैं तो पूछ सकते हैं। जी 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 बताइए। हाँ जी पूछिए लूसिया जी, क्या दिक्कत है?
यस मैम।
हेलो।
हेलो मैम, नमस्कार।
हाँ जी नमस्कार जी।
आ, जी मैम, मेरा तो प्रॉब्लम नहीं, मेरा एक दीदी है, उनका एक्चुअली किडनी का प्रॉब्लम है।
हाँ जी।
जैसे कि
किडनी में क्या दिक्कत है?
एक साल पहले उनके किडनी किडनी में कुछ प्रॉब्लम था।
आ, आ, डॉक्टरों को दिखाया था लेकिन इतना कुछ पता नहीं चला था।
राइट। ओके।
अभी अभी दिसंबर को जब वो हॉस्पिटल में गए थे तो किडनी का दिक्कत आया कि उनका किडनी जो है स्मॉल साइज में है।
हम्म। ओके।
और स्मॉल साइज में होने के बावजूद जो जितना उनका ब्लड को।
देखिए लूसिया जी, अभी समझिए मेरी बात, आप जो कुछ भी मुझे ओरली बता रहे हैं उससे ज़्यादा बेहतर रहेगा आपने अभी आज हेल्पलाइन नंबर नोट किया है,
Yes ma'am.
Please उस पर रिपोर्ट्स भेजिए पेशेंट की, क्योंकि आप जो भी बताएँगे साइज छोटा है, दिक्कत है, ब्लड रिपोर्ट्स हुई होंगी, उसमें क्रेटिनाइन वैल्यू क्या आई है पेशेंट की, उसका पोटेशियम लेवल क्या है, वो सारा एक बार आप रिपोर्ट्स मुझे भेजिए, ठीक है?
Yes
क्योंकि जब मेरे पास रिपोर्ट्स आएँगी ना, क्योंकि ये एक सेंसिटिव केस है, समझ रहे हैं, है ना, इंपॉर्टेंट केस है, तो इंपॉर्टेंट केस की रिपोर्ट्स देखनी बहुत जरूरी है।
yes
वर्बली आप कुछ बताएँगे, रिपोर्ट्स में कुछ आएगा, मुझे देखना पड़ेगा पॉलीसिस्टिक किडनी है कि किडनी में कुछ और प्रॉब्लम है, वो सारा देखना पड़ेगा। तो इसलिए please आप अपनी रिपोर्ट शेयर कीजिए हेल्पलाइन नंबर में, अपना नाम लिख दीजिएगा, मेंशन कर दीजिएगा, ताकि मेरे को पता चल जाएगा कि आपकी क्वेरी है, तो मैं उस हिसाब से आपको वहां पे एडवाइस कर दूंगी।
yes
Right?
yes okay ma'am, thank you ma'am.
Welcome ji. Right, uh, उसके बाद है सरस्वती। सरस्वती जी, आप प्लीज अपने आप को अनम्यूट कीजिए और इसके बाद शायद मैं एक या दो क्वेश्चन ही और लूंगी। सो प्लीज जिसको भी जो है वो आ, हम जी जी जी, गुड इवनिंग, गुड इवनिंग जी।
Good evening ma'am. मैम मैं एमपी इटारसी से बोल रही हूँ।
जी जी, बताइए बताइए।
और मैम मैं <clears throat> मेरा ओस्टो हुआ है नी का,
ओके।
अलाइनमेंट का, तो उसमें क्या है ना, जो लेफ्ट में और थंब में इतना, सॉरी टो में इतना पेन रहता है बहुत ज्यादा पेन, जो जॉइंट पेन भी ले चुकी हूँ मैं।
हम्म हम्म।
और अभी क्या करना चाहिए, क्योंकि नेक्स्ट मेरा दूसरा वाला नी उसमें भी ऑस्टो करने वाले हैं, तो क्या?
राइट, आपका एज क्या है पहले आप बताएंगे?
Fifty five ma'am.
Fifty five और अ, जो है अ,
फिफ्टी फाइव तो नहीं है पर समथिंग बता रही हूँ मैं।
ये फिफ्टी प्लस के आसपास हो गया।
हाँ, फिफ्टी प्लस।
जी जी जी, ठीक है। तो देखिए, सबसे पहले सबसे इम्पोर्टेंट कैल्शियम रेगुलर लेना है, शलाकी लीजिए पेन के लिए, पेन उसी से रिलीफ होगा।
Yes
आज हमने ऑर्थोफिट रोल ऑन की बात की है, उसको अप्लाई कीजिए लोकल एरिया में और फिर उससे डिफरेंस देखिए। तो तीन प्रोडक्ट इस्तेमाल करने हैं इकट्ठे, एक एट ए टाइम करेंगे कोई फायदा नहीं है।
yes yes yes
calcium भी लेना है, ठीक है, PROJOINT भी लेना है, शलाकी भी लेनी है।
ma'am कैल्शियम तो कैल्शियम मैं लेती हूँ।
हाँ जी।
कैल्शियम अपना केआरएस का तो नहीं ले रही, पर बाकी मैं खुद हॉस्पिटल में सिस्टर हूँ, तो मैं खुद हॉस्पिटल से यानी जो मेडिसिन मिलता है वो तो आप अगर कहते हो तो मैं केआरएस का ले लूंगी, पर बाकी पेन तो बहुत ज्यादा अर्ली पेन यानी इतना।
अच्छा। हम्म हम्म हम्म। देखिए पेन जो है वो Shallaki is the best for pain treatment, right?
Yes yes yes
और PROJOINT और शलाकी को जब आप रेगुलर लेते हैं तो शायद यहीं पे ही किसी ने अपना फीडबैक दिया था कि उनकी wife को बहुत लॉन्ग टर्म तक उन्होंने तीन को महीना इस्तेमाल किया और उन्हें काफी रिलीफ आया, ठीक है।
yes yes
तो आप भी इसको थोड़ा लॉन्ग टर्म यूज कीजिए, कैल्शियम कंटिन्यू कीजिए, PROJOINT कंटिन्यू कीजिए और शलाकी को कंटिन्यू कीजिए, और अपने खाने पाने में थोड़ा सा ध्यान रखिए कि कहीं पर भी आप कुछ ऐसा हम्म हम्म
yes yes मैम मेरा मेरे को मेरे को यानी यूरिक एसिड भी बढ़ा हुआ रहता है।
हाँ तो फिर ठीक है ना, आप, आप जो है आपको मैंने बता ही दिया फिर बेस्ट जो आपने करना है।
तो
यूरिक एसिड बढ़ा है तो क्या करना है, पैकेट डब्बेदार चीजें नहीं लेनी है, साबुत छिलके वाली दालें, छिलके वाली दालें नहीं लेनी है, उनका आपने परहेज करना है।
नहीं खाती मैडम मैं कुछ भी नहीं, बहुत। यस बिल्कुल।
और PROJOINT और साथ में ये आप इस्तेमाल कीजिए तो आपको फायदा होएगा ही होएगा, right?
Okay okay ma'am, okay thank you ma'am.
ji ji, Welcome ji. Right, सो अब ये लास्ट क्वेश्चन मैं लेने जा रही हूँ और, uh, मिस्टर धीरेन जी, मिस्टर धीरेन जी, uh, राइट, ये आखिरी क्वेश्चन है जो हम लेंगे because time कहीं ना कहीं खत्म हो चुका है और ये लास्ट क्वेश्चन लेने के बाद ये मीटिंग मैं ऑफ कर दूंगी। हाँ जी धीरेन जी, अगर आपकी कोई क्वेरी है तो प्लीज जल्दी पूछिए।
Good evening ma'am.
हाँ जी, गुड इवनिंग जी।
मैम मेरा सवाल है कि मेरा पैर में पूरा दर्द देता है, झिनझिनाहट पैदा होता है मैम।
ठीक है, कब से है? खाना खाने के बाद भी कोई दिक्कत आती है? पेट वेट
नहीं, सुबह सुबह मॉर्निंग में होता है मैम।
मॉर्निंग में ज्यादा होता है, ठीक है। तो एक तो रात को खाना आप कितने बजे ले रहे हैं?
हाँ, लगभग दस बजे मैम।
तो देखिए ना, इतनी लेट खाना क्यों खाते हैं आप? काम से कितने बजे आते हैं?
जी मैम।
मैंने कहा आप रात को काम वाम करते हैं कि कहाँ इतना लेट दस बजे खाना क्यों खाते हैं?
मैम कैरस में इसलिए।
हाँ जी,
मैम काम करते हैं ना इसलिए मैम।
हाँ, तो दस बजे अगर खाना खा रहे हैं तो डेफिनेटली पेट में दर्द होना एक नेचुरल बात है, तो उसके लिए बेस्ट है रात को जब खाना खाएं तो रात के वक्त ही आप वेदरस लेके सोएं, ठीक है। तो जब आप सुबह उठेंगे तो आपको पेट में दर्द नहीं होगा। और सुबह के टाइम उठ के आप एलो आंवला का जूस लीजिए ताकि जो शरीर के अंदर ज्यादा तेजाब बन रहा है तो वो भी आपके बॉडी में थोड़ा बैलेंस होना शुरू होएगा। तो दो प्रोडक्ट इस्तेमाल करेंगे, रात को वेदरस लेंगे, खाना खाने से पहले ले लीजिए दस पंद्रह मिनट पहले, और नेक्स्ट डे सुबह जब आप उठेंगे तो उस टाइम पे आप जो है वो क्या करेंगे, अपना सुबह एलो आंवला का जूस थोड़ा पानी में, गुनगुने पानी में डाल के उसका इस्तेमाल करेंगे तो आपको फायदा होएगा। या तुलसी ड्रॉप भी ले सकते हैं आप सुबह खाली पेट, ठीक है, चलिए, thank you.
Yes ma'am. Yes ma'am.
तो कहीं ना कहीं पे आ, वक्त जो है वो खत्म हो गया है और I am sorry कुछ लोगों के क्वेश्चंस मैं नहीं ले पा रही हूँ।
Thank you.
Thank you so much ma'am, thank you. मैं सच में मैं आपका वेट कर रहा था कि आज का जो सेशन है, मैंने एक एक क्वेश्चन आंसर हमने सुना है और लोगों ने भी बखूबी एंजॉय किया होगा आज के क्वेश्चन आंसर को कि मैडम के जो क्वेश्चन आंसर हैं, जो फीडबैक हैं, लोगों के जो प्रोडक्ट के जो रिजल्ट आ रहे हैं, प्रोडक्ट के लोग रिजल्ट भी बता रहे हैं और प्रोडक्ट के रिजल्ट के साथ साथ लोग ये भी बताते हैं कि आपका फीडबैक का कितना देने का तरीका बेहतर है। तो लोग इच्छुक होते हैं और मैं आज भी अभी भी देख पा रहा हूँ, जितने लोग स्टार्टिंग में जुड़े थे अभी भी लोग उतने ही बरकरार है, एक दो ऊपर नीचे हुए हैं, मगर लोग अभी भी यहाँ पे इच्छुक हैं। लोगों का मन नहीं है ये मीटिंग को छोड़ के जाने का, वो सोचते हैं कि कहीं ना कहीं मेरी पारी कब आए। उन लोगों को मैं बोलना चाहूंगा, मैडम ने जितने सारे यहाँ पे क्वेश्चन आंसर लिए हैं, अगर आप लोग भी चाहते हैं आपके क्वेश्चन अभी किसी लोगों को यहाँ पर रह गए हैं, ऐसे मैम ने बहुत सारे लोगों के क्वेश्चन से कवर किया, अगर किसी के रह भी गए ना तो अगला जो नेक्स्ट सेशन होगा तो आप सभी लोग समय से जुड़िएगा। आठ बजे हम आठ बजे से पांच मिनट पहले हम यहाँ पे लिंक ओपन कर देते हैं, तो आप पांच मिनट पहले भी आप यहाँ पे आके ज्वाइन कर सकते हैं, अपना हैंड आप कर सकते हैं, जैसे आप हैंड राइज करेंगे और अपने नेम के साथ आप आएंगे, हंड्रेड परसेंट आपका यहाँ पे आंसर मिलेगा। तो my dear friend, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन के अंदर एक नई ट्रेनिंग, एक नए जज्बे के साथ। और जगमीत सूरी मैम का मैं धन्यवाद करना चाहूंगा, मैं धन्यवाद करना चाहूंगा केआरएस परिवार का, जिन्होंने इतना बढ़िया सेशन यहाँ पे कंडक्ट किया है, इतना बढ़िया एजुकेशन सिस्टम आप सभी के लिए कंडक्ट किया है, जिसमें हम कुछ सीख और समझ पाते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं एक नई ट्रेनिंग, एक नई प्रोडक्ट के साथ, एक नए टॉपिक के साथ। अभी के लिए इतना ही। जय KRS and take care, bye bye to all.